आप अपनी नौकरी को ज़्यादा प्यार करते हैं, आप अपनी दुकान को ज़्यादा प्यार करते हैं, आप अपने क्रिकेट के शौक को, अपने गिटार को, किसी भी अपने बॉडी बिल्डिंग को, किसी भी चीज़ के लिए अगर आप अपनी वर्शिप को, उस समय को जो खुदा का है, अगर आप जाने देते हैं तो वो मूर्ति पूजा है। मूर्ति पूजा ये नहीं किसी पत्थरों को पूजना है, हर एक वो चीज जो। दूसरी जो बात है वो है जलन रखना। क्या रखना? जलन रखना। किससे जलन थी शाऊल को? किससे जलन थी शाऊल को? दाऊद से। दाऊद से जल रहा था वो। दाऊद से उसको बड़ा असहज और असुरक्षित महसूस हो रहा था। Second reason is jealousy and insecurity. जलन जो है ये पवित्र आत्मा का फल है क्या? बाइबल में लिखा है कि अंत में बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग लोभी, बैरी, ईर्ष्या करने वाले, जलन करने वाले, डींग मार, मतवा। ध्यान रखो, ये सब परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे। ये पवित्र आत्मा का फल नहीं है जलन, ये पवित्र आत्मा का फल नहीं है ईर्ष्या। हाँ, दो तरीके की जेलसी होती है, एक होती है डिवाइन जेलसी, एक होती है ईविल जेलसी। एक जेलसी एलिय्याह को भी हुई थी जब उसने बाल के बहुत सारे भविष्यद्वक्ताओं को मारा था, उसको यहोवा के लिए जलन हुई थी। अगर आपको जलन हो तो यहोवा के लिए हो और किसी चीज के लिए ना हो। अदरवाइज ये जो इंसानी, जो ईविल जेलसी है, ये पवित्र आत्मा की ओर से नहीं है। और जो इंसानों से हम कई बार जलते हैं कि ये मुझसे आगे क्यों बढ़ रहा है, इसे मुझसे ज्यादा प्रमोशन क्यों मिला, इसको ज्यादा इंक्रीमेंट क्यों मिला, इसका घर इतना बड़ा क्यों हो गया, इसके बच्चे विदेश में क्यों पढ़ रहे हैं। जलन मत रखिए। जलन वर्ड में ही जलन है ना, अंदर से जला के खोखला कर देगी आप। ज्यादातर लोगों को जो हार्ट अटैक आता है ना, धड़कते धड़कते बंद हो जाता है, जोर का झटका धीरे से लग जाता है, पता भी नहीं चलता हार्ट अटैक आया था, मर गए। जल रहे हैं ना आप अंदर से, जल रहे हैं तो क्या हो रहा है? जलन आपको अंदर से खोखला करती जाएगी। जल रहे हैं आप, और जब कोई चीज जलती है ना तो वो खोखली हो जाती है। जलन मत रखिए, ब्लेस करिए सबको।
तो क्या कारण था? क्या कारण था उसका राज्य डूब गया? जलन कर रहा था वो। क्यों? क्योंकि वहां की स्त्रियां गाना गा रही थी, अरे शाऊल ने तो सैकड़ों को मारा, हजारों को मारा, इसने तो लाखों को मारा दाऊद ने। क्या हो गया उसको? जलन हो गई भाई, इनसिक्योरिटी आ गई। देखो ये तो इसकी ज्यादा तारीफ कर रहे हैं। और ये वही दाऊद था जब शाऊल का अभिषेक करके यहोवा पछताया, तब यहोवा की ही ओर से एक दुष्ट आत्मा आता था। किसकी ओर से आता था? आपको क्या लगता है शैतान ही सिर्फ दुष्ट आत्मा को भेज सकता है? यहोवा जो है वो अल्टीमेट किंग है, उसका राज्य हर जगह है, उसका राज्य हर जगह है। दुष्ट आत्माएं भी उसका कहना मानती है, थर थर कांपती हैं। अगर वो पवित्र आत्मा भेज सकता है ब्लेस करने के लिए, तो वो दुष्ट आत्मा भी भेज सकता है घबराने के लिए। उनको उनका मानना पड़ेगा अगर यहोवा कुछ कहेगा। वहां लिखा है यहोवा की ओर से एक आत्मा शाऊल को डराने के लिए भेजा गया, उसको घबराने के लिए। आज लोग दिन के उजाले में घबराते हैं। अगर आपके जीवन में किसी भी तरीके का पाप है, देखिए जब अदन की वाटिका में अनाज्ञाकारिता आई, पाप आया तो डर आया, पेड़ के पीछे छुप गए, डर। लोग डरते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा, कोई कारण ऐसा तो नहीं है, कोई दरवाजा तो नहीं खोल रखा है। जहां अनाज्ञाकारिता वहां डर होगा ही होगा। जहां अनाज्ञाकारिता नहीं है, पॉल कहता है अरे कल मरता हूं तो आज मर जाऊं, जाऊंगा तो मैं यहोवा की गोद में, यीशु की गोद में। लेकिन जो व्यक्ति पाप होता है उसको पता है मैं मरने के बाद इधर आंख खुली तो मैं कहां जाऊंगा। वो धनवान व्यक्ति की आग तो सबको पता ही होगी। आज हम बोलते हैं यीशु जल्दी आ, यीशु जल्दी आ। बाइबल में लिखा है धन्य है वो जो यहोवा के आने की, यीशु के आने की बाट जोहते हैं। लेकिन अधिकतर तो यीशु के आने की बाट जोहते क्या, उसके आने की बात सुन के डर जाते हैं। अरे मैं तैयार हूं, अगर यीशु अभी 15 मिनट बाद आ जाए, कितने लोग कहेंगे यीशु आ जाए? अगर यीशु 15 मिनट बाद आने वाला हो, कितने लोग कहेंगे यीशु आ जा? कितने लोग को कॉन्फिडेंस है मैं तो जाऊंगा ही जाऊंगा? शायद मैं भी ना कह पाऊं। हम सब हाड़ मांस के बने हुए दुख सुख भोगी पापी मनुष्य हैं। yeshu masih को पाप से प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन yeshu masih को उनसे प्रॉब्लम है जो पाप में बने रहते हैं। yeshu masih पापियों को मारने नहीं आया, पापियों को बचाने के लिए आया। बहुत से आए, जितने भी धर्मों में आपने हर एक को देखा, इसने इसको मारा, उसने उसका वध किया। yeshu masih पापियों का वध करने के लिए नहीं, पापियों का संहार करने के लिए नहीं, लेकिन पापियों को बचाने के लिए आया हो।
अपोलोस कहता है सबसे बड़ा पापी मैं हूं, और जो कहता है मैंने पाप नहीं किया वो झूठ बोलता है। लेकिन अगर ये अनुग्रह हमें मिला है, जब yeshu masih पहली बार आए थे वो पापियों को बचाने के लिए आए थे, लेकिन जब yeshu masih दूसरी बार आ रहे हैं वो पापियों के लिए नहीं, इस बार वो धर्मियों के लिए आ रहा है। इसलिए उसके अनुग्रह की आत्मा का अपमान नहीं करें, उसके इस अनुग्रह को आप फॉर ग्रांटेड नहीं लें, क्योंकि तो फिर आपके लिए दोबारा कोई बलिदान बाकी नहीं है। मैंने आपको बताया क्या कर रहा है वो, वही दाऊद जो उसके लिए बेचारा वीणा बजा रहा, हार बजा रहा है, जिसके साथी शाऊल के साथी बोलते हैं इसके अंदर उत्तम आत्मा वास करती है, और ये जब बजाता है ना तो दुष्ट आत्माएं निकलती हैं। इसीलिए कहते हैं वर्शिप के दौरान आया करो। आधे से अधिक लोग वचन के दौरान ही आते हैं। उनको लगता है कि जब पास्टर साहब हाथ उठा के प्रार्थना करेंगे तभी कुछ होगा। अरे जो चमत्कार वर्शिप के दौरान होते हैं ना, आपको पता है जब शाऊल वर्शिप करता था दुष्ट आत्माएं भागती थी। विश्वास मानिए, आप वर्शिप के दौरान जितने बजे भी प्रार्थना शुरू होती, 9 बजे 10 बजे, यहाँ शाम को 5 आ जाइए आप। वर्शिप में वो ताकत है कि दुष्ट आत्माएं भी जो है वो भागती है। आप देखते हैं कि जब दाऊद क्या कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, प्रेयर वेयर कुछ नहीं कर रहा है, सिर्फ वो बजा रहा है, हार्प को बजा रहा है, और दुष्ट आत्माएं भाग जाती थी। वर्शिप में वो ताकत है। आपको किसी की भी प्रार्थना अगर नहीं मिल पा रही, हाँ हो सकता है अपोस्टल बिजी, हजारों लोग हैं, नहीं हो पाता कई बार, विश्वास मानिए वर्शिप में ही वो ताकत है कि आधे से अधिक लोग तो उसी में ही चंगे हो जाते हैं। तो वर्शिप को हल्के में नहीं ले। तो उसी दाऊद को क्या कर रहा है वो, दाऊद बेचारा वीणा बजा रहा है, हार्प बजा रहा है, एक यंत्र होता था, not exactly veena but little bit different type, उसको भाला फेंक के मारता है वो, और भाला जो वो भीत में जाके लगता है। आपको पता है आप ऐसे हिलते भी है ना, वो मूवमेंट भी परमेश्वर कंट्रोल में रखता है। आप झुकते हैं ना, आपके ऊपर से कोई चीज निकल जाती है, बच जाते हैं। वो बोलता है मैंने तेरे सर के बाल भी गिने हुए हैं। वो आपकी हर एक हरकत को भी अपने कंट्रोल में रखता है। सोचिए उसको क्या पता था, दाऊद तो बेचारा वीणा बजा रहा है, उसका भला कर रहा है वो, अचानक उसको भाला फेंक के मारता है। दाऊद देख भी नहीं रहा, पीछे आंखें नहीं होती, लेकिन pavitra aatma तो सब देख रही है। जो स्वर्गदूत खड़े आपके चारों ओर वो तो देख रहे हैं। उन्होंने दाऊद को धीरे से धक्का दिया पीछे की तरफ और भाला यूं निकल के गया। ये यहोवा के अभिषिक्तों का भाग होता है। कितनी बार हम ट्रक से बचते हैं, कहां कहां से बचते हैं, आपको पता है आप कैसे बच गए? क्योंकि उसके स्वर्गदूत उसके डरवैये के चारों ओर छावनी किए रहते हैं।
यहां पर क्या कर रहा है वो? उसी दाऊद के खिलाफ जो उसका भला कर रहा है, उसे दुष्टात्मा से निजात दिला रहा है, उसको रिलीफ दिला रहा है, वो क्या कर रहा है? उसको मारने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद हम देखते हैं कि दाऊद जो है इतने बड़े अभिषेक को प्राप्त करता है, उसकी टोपी उठा के राजा की उसके सर पे डाली जाती है। जब उसका पतन शुरू होता है, जब यहोवा का आत्मा शाऊल के ऊपर से उठ जाता है, तो बोलते हैं ना विनाश काले विपरीत बुद्धि। उस समय हो सकता था कि वो ढंग से पश्चाताप कर सकता था। मैं सारे पॉइंट नहीं बता रहा हूं, बहुत बड़ा सरमन है। शाऊल के राज्य का पतन इसीलिए हुआ क्योंकि उसने सही तरीके से पश्चाताप नहीं किया। आपके पश्चाताप में, आपके रिपेंट करने में इतनी शक्ति है जो यहोवा की आज्ञा को पलट सकती है। आमोस के पुत्र यशायाह ने कह दिया हिजकिय्याह राजा को, तू मर जाएगा, तू गारंटीड नहीं बचेगा, जो जायदाद वायदाद लिखनी लिख ले, परिवार वालों से मिलना है मिल ले गले, तू मरने वाला है। आज्ञा निकल गई है। फिर हिजकिय्याह राजा क्या करता है? रोना शुरू करता है, गिड़गिड़ाना शुरू करता है। यहोवा की आज्ञा को, उसकी युक्ति को कौन विफल कर सकता है? एक चीज है, आपके आंसू। आपके आंसुओं में इतनी ताकत है कि वो यहोवा को भी उसकी इच्छा पलटने के लिए मजबूर कर देते हैं। और 15 साल उसको मिलते हैं। क्या अगर शाऊल रोता गिड़गिड़ाता यहोवा के आगे, तो क्या यहोवा उसको भी माफ नहीं करता? क्या यहूदा इस्करियोती yeshu masih के आगे गिड़गिड़ाता, उसने तो सुसाइड करना अच्छा समझा, गिल्ट, अरे मैंने तो यीशु को पकड़वा दिया, अरे मैं तो बहुत पापी हूँ। आज लोग, बहुत लोग पाप इसी गिल्ट में ना सुसाइड करते हैं। इतने बड़े बड़े पाप किए ना, उनको लगता है यीशु का लहू भी उनको नहीं धो सकता, वो लोग पाप के बोझ में ही दबे रहते हैं। लेकिन यीशु बोलता है पाप और बोझ से दबे थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, वो नहीं आते। बोले नहीं जी हमारा बोझ इतना भारी, यीशु आप भी नहीं उठा पाने, आपके बस की बात नहीं, आपका लहू भी इन दाग और धब्बों को धो नहीं सकता। सर्फ एक्सेल का ऐड है ना, दाग अच्छे हैं, दाग अच्छे नहीं है जी। यीशु के लहू में इतनी ताकत है कि ऐसा कोई दाग नहीं बना आज तक दुनिया में जो वो धो ना सके। अगर यहूदा इस्करियोती रोता, यीशु उसको भी माफ कर देता। अगर साउल रोता तो यहोवा उसको भी माफ कर देता, उसका वो भाग दाऊद को नहीं जाता। परमेश्वर का आत्मा आपसे सदा वाद विवाद नहीं करता रहेगा। यहोवा के आत्मा को, उसकी महिमा को उठने मत दे, इस अभिषेक की रक्षा करें। और हम देखते हैं कि जब शमूएल आया तो वो क्या जवाब दे रहा है? हाँ, मुझसे गलती हुई है, मुझसे पाप हुआ है। वहां लिखा है मैं अपनी प्रजा से डर गया था। वो क्या बोलता है? मैं चाह रहा था सबको नाश करना, लेकिन मैं अपनी प्रजा से डर गया था, उनके दबाव में आ गया था, सब मुझ पे प्रेशर डाल रहे थे, अरे क्यों मार रहे हो, इतनी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टी को क्यों बर्बाद कर रहे हो? उसने लिखा मैं अपनी प्रजा से डर गया था, और उसके बाद लिखा है मैं उनकी बातों में आ गया था। बाइबल में लिखा है we are meant to please the God not the man. हम यहोवा को खुश करने वाले बने, मनुष्य को खुश करने वाले ना बने। उसने यहोवा से ज्यादा, उसके भविष्यद्वक्ताओं की बातों से ज्यादा मनुष्य अपनी प्रजा की बात पर वो आ गया। खुश करने के लिए 39 कोड़े भी लगवा दिए थे उस राजा ने, खुश करने के लिए। खुश करने के लिए जॉन the Baptist का गला भी काट दिया गया था, दूसरों को दिखाने के लिए। शाऊल ने भी कर दिया, अरे मेरी प्रजा के लोग बहुत प्रेशर डाल रहे हैं, मैं इतने सारे लोगों का राजा हूं। जब मैं पे आ जाता है ना, जब यहोवा से बढ़कर आपकी प्रजा कोई भी चीज हो जाए, यहोवा से बढ़कर कोई भी चीज आपकी जिंदगी में है, वो आइडल वर्शिप है। आपकी पत्नी, आप यहोवा से ज्यादा, चर्च से ज्यादा घर में रहकर पत्नी के साथ, बच्चों के साथ टाइम बिताना चाहते हैं, वो पत्नी, वो बच्चे आपके लिए आइडल वर्शिप बन जाएंगे, वो मूर्ति पूजा के बराबर हो जाएंगे। आप अपनी नौकरी को ज्यादा प्यार करते हैं, आप अपनी दुकान को ज्यादा प्यार करते हैं, आप अपने क्रिकेट के शौक को, अपने गिटार को, किसी भी अपने बॉडी बिल्डिंग को, किसी भी चीज के लिए अगर आप अपनी वर्शिप को, उस समय को जो खुदा का है, अगर आप जाने देते हैं, तो वो मूर्ति पूजा है। मूर्ति पूजा ये नहीं किसी पत्थरों को पूजना है, हर एक वो चीज जो परमेश्वर की महिमा का स्थान ले ले, वो मूर्ति पूजा। शाऊल ने अपनी प्रजा का ज्यादा मान रखा यहोवा के मान से, इन्फ्लुएंस में आ गया वो, इसीलिए उसका राज्य डूब गया। और जब बोलते ना विनाश काले विपरीत बुद्धि, जब यहोवा उसे जवाब नहीं दे रहा, भविष्यद्वक्ताओं से कोई भविष्यवाणी नहीं आ रही, तो वो कहाँ जाता है? भूत प्रेत वालों के पास। लिखा है वो सिद्धि करने वालों के पास, भावी कहलाने वालों, इवन उस शमूएल की आत्मा तक को बुला लेता है। शमूएल जब मर जाता है तो शमूएल को भी पैराडाइज से बुला लेता है उसकी आत्मा। तो ये सब तंत्र मंत्र करना, टोना टोटका, ये सब जो है घृणित काम है, मूर्ति पूजा से भी घृणित काम है। आप कभी ऐसे लोगों के पास मत जाइए। आपको भविष्य जानना है ना, ये बाइबल आपको भविष्य बताएगी। बाइबल में लिखा है पहले पहले मेरे राज्य और मेरी धार्मिकता की खोज करो, तो ये सब वस्तुएं तो अपने आप मिल जाएगी। मैं तुम्हें पूछ नहीं, मैं तुम्हें सर ठहराऊंगा। बाइबल में लिखा है तुम दोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। ये भविष्यवाणी कहाँ जा रहे हैं आप? अपने भविष्य को जो संभालने वाला है ना, उसके पास आइए। yeshu masih से बड़ा कोई भविष्यद्वक्ता, कोई ज्योतिषी, कोई पंडित, कोई आपका भविष्य बता नहीं सकता, कोई आपका भविष्य बना नहीं सकता जो yeshu masih कर सकता है।
कहीं जाने की जरूरत नहीं है। शाऊल ने सब कुछ खो दिया, आज उसका नाम भी बड़े शान और शौकत से लिया जाता। राजा दाऊद, हम भजन संहिता पढ़ते हैं, उसने अभिषेक का आदर किया। परमेश्वर ने उसने चरवाहे से उसको इतना बड़ा राजा लिखा है। उसने मंदिर के लिए 3000 किक्कार, एक किक्कार होता था लगभग 40 किलो का, उसने कितने 3000 किक्कार टन लिखा है वहां पे। वहां लिखा है कि सुलेमान के समय में, दाऊद के समय में सोने का मूल्य ऐसे हो गया था जैसे पत्थरों का। आप रास्ते में जब जाते हैं, आप गिनते हैं आपको कितने पत्थर पड़े हुए मिले आजू बाजू। अरे पत्थर पड़े, कौन गिन रहा है? लेकिन सोने का टुकड़ा मिल जाए तो अरे लड़ पड़ेंगे उसके लिए, मेरा है मेरा है। सुलेमान के लिए लिखा है, दाऊद के लिए लिखा है कि उस समय सोने का मूल्य पत्थरों का सा हो गया था, कोई गिनता भी नहीं था, देखता। जब परमेश्वर का अभिषेक का आप आदर करेंगे ना, तो आपके लिए धन संपदा देने वाला वो यहोवा अपने भंडारों को यूं खोल देगा। वो कहता है परख कर देखो मैं कितना भला हूं, मेरे दान, मेरी भेंटे मेरे भवन में आने तो दो। चैलेंज कर रहा है, देखो मैं तुम्हारे लिए आकाश के झरोखों को खोल कर अपरंपार आशीषों की बारिश करता हूं कि नहीं। वो कोई पाइप खोलने की बात नहीं कर रहा है, वो कोई फव्वारा छोटा सा खोलने की बात नहीं बोल रहा, मैं आकाश के झरोखों को खोल दूंगा तुम्हारे लिए, आपके जाल फट जाएंगे। 40 दिन और 40 रात की बारिश होगी, महिमा की और ब्लेसिंग्स और प्रॉस्पेरिटी की, सबको डूब जाएगा उसमें।